साल का आखिरी चंद्र ग्रहण, चंद्र ग्रहण का आखिर क्या महत्व है? क्या यह सिर्फ एक खगोलीय घटना है या फिर इसके और भी कई मायने मतलब हैं? चंद्र ग्रहण को लेकर तमाम तरह के मिथक भी होते हैं, कई तरह की धारणाएं भी होती हैं, कई तरह के अपवाद कहानियां भी होती हैं। उनकी सच्चाई क्या है हम आपको बताएंगे। आप क्या एहतियात बरतें वो हम आपको बताएंगे। आपकी राशियों पर क्या असर पड़ने जा रहा है, बहुत महत्वपूर्ण है जानना आपके लिए, वो भी हम आपको बताएंगे। पूरी दुनिया पर, हमारे समाज पर, देश पर, राज्यों पर, राजनीति पर क्या असर होगा इस चंद्र ग्रहण का, उसकी भी बातचीत होगी। बातचीत की मैं शुरुआत करूं उससे पहले मैं आपको यह बता दूं, मेरे साथ स्टूडियो में 23 ज्योतिषाचार्य मौजूद हैं। देश के प्रकांड विद्वान हैं ये। अगर इन ज्योतिषियों से आप यूं मिलने जाएंगे, हो सकता है आपको लंबा इंतजार करना पड़ जाए, अपॉइंटमेंट लेना पड़ जाए, लेकिन हमने आपके लिए खास व्यवस्था इसलिए की है ताकि सारी जानकारियां आपको ABP NEWS के स्टूडियो से मिल जाए। एक एक करके इन ज्योतिषाचार्यों से मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगा, उनसे बातचीत करूंगा, लेकिन कार्यक्रम की शुरुआत कर लेते हैं शंखनाद के साथ। सबसे पहले बातचीत की शुरुआत मैं करना चाहूंगा इस सवाल के साथ आप लोगों के पास आऊंगा कि ये इस बार का जो ये चंद्र ग्रहण है, इसको किन मायनों में हम महत्वपूर्ण माने, कैसे समझें?
देखिए, चंद्र ग्रहण एक तरह से खगोलीय घटना है और उसका वास्तविक प्रमाण जो है ज्योतिष के दृष्टिकोण से हमारे ऋषि मुनियों ने बहुत पहले अध्ययन किया। कोई भी खगोलीय घटना का प्रभाव जीवन पर पड़ना निश्चित है। आप इसको बहुत अध्ययन से देख सकते हैं। और ये घटना जो इस वक्त शरद पूर्णिमा के दिन हो रही है, शरद पूर्णिमा संपूर्ण पूर्णिमाओं पूर्णिमाओं के अंतर्गत सबसे श्रेष्ठ पूर्णिमा मानी जाती है। अमृत का शरण इस दिन होता है और ऐसे में चंद्र ग्रहण का पड़ना और साथ साथ मेष राशि में जिस प्रकार से ग्रहों का योगायोग अश्विनी नक्षत्र में ये नक्षत्र ग्रहण पड़ रहा है, ये कई मायनों से बड़ा परिवर्तन का प्रतीक लाने वाला है।
मैं उस पर बाद में आऊंगा, पहले छोटे में आप सभी लोगों से जानना चाहूंगा, आप कैसे देखती हैं राखी जी इसको, ये साल का आखिरी चंद्र ग्रहण?
देखिए, इससे मौसम में बहुत फ़र्क पड़ेगा, पानी से जुड़ी हुई परेशानियां होंगी, बारिश बहुत हो सकती है और जो लोग यात्राओं पर जा रहे हैं उनको थोड़े से कष्ट हो सकते हैं। चंद्रमा मन का कारक, तो मन भी दुखी हो सकता है, तो इसका असर हमारे पर्सनल जीवन पे, हमारे प्रोफेशनल जीवन पे बहुत ज़्यादा पड़ेगा और जीवन में उथल-पुथल तो ज़रूर होगी, पर्सनल लाइफ में भी होगी और माँ के साथ भी रिश्तों को खराब होते हुए आप देखेंगे या माँ की सेहत खराब हो सकती है।
किसी अनिष्ट की आहट भी आप इसमें भांपते हैं साल का आखिरी चंद्र ग्रहण?
40 से अधिक देशों पे ये चंद्र ग्रहण का प्रभाव है और ये चंद्र ग्रहण देखा जाए तो साढ़े चार घंटे का है, यानी सबसे लंबा चंद्र ग्रहण है। और देखा जाए तो अनिष्ट के बारे में बात करें तो विश्व युद्ध को बढ़ाने वाला है, क्योंकि शनिवार रविवार को मेदिनी ज्योतिष के अनुसार जब भी चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण लगता है वो अनिष्ट लेके आता है।
और जब ऋतु परिवर्तन भी होगा तो प्राकृतिक घटनाएं भी बढ़ेंगी, अप्राकृतिक चीज़ें भी होंगी, युद्ध की जो स्थिति है उसमें भी बड़े परिवर्तन आएंगे। और आप देखिए कि पंद्रह दिन पहले ये ग्रहण होकर के चुका है। ग्रहण कभी भी अच्छे नहीं होते, विशेषतः उनके दुष्प्रभाव होते हैं, लेकिन ग्रहण एक कार्य के लिए बड़े अच्छे होते हैं, वो आपके साधना पक्ष के लिए बड़े अच्छे होते हैं।
मतलब साधना के लिए अच्छा वक्त है। हाँ
बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात कि शरद पूर्णिमा पर 30 वर्षों के पश्चात ये ग्रहण है और जैसा अभी बताया आचार्य जी ने कि बहुत ही विशेष दिन है। पाँच-पाँच योगों का आज आज के दिन योग है, शश योग है, गजकेसरी योग है, सिद्धि योग है, तो इस तरह से। और शरद पूर्णिमा जैसा कि रास पूर्णिमा है।
ये जो इतने सारे योग हैं हमारे जीवन में क्या लाएंगे, उस पर मैं, मैं आता हूं आगे। सबसे पहले एक एक कमेंट सबसे ले लेता हूं। हाँ,
देखिए, वेद में सिद्धांत ज्योतिष में एक सूत्र है कि भूमेर पिंडः शशांकः ज्ञा कवि रवि कुजे जारकी नक्षत्र संज्ञा। सबसे पृथ्वी के नज़दीक चंद्रमा है, जो कि विशेष रूप से मानसिक चिंता को बढ़ाने वाला है। और यहाँ पर स्थिति को देश समुद्र तटीय क्षेत्रों से विभिन्न प्रकार के आक्रमण देश में हो सकते हैं और ऐसे आक्रमण से जो गुप्त आक्रमण होने की संभावनाएं हैं, उससे देश को सावधान रहना चाहिए।
गुप्त आक्रमण हो सकता है, आपकी क्या गणना है इस पर?
सबसे पहले ABP NEWS के सभी दर्शकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। यह निश्चित रूप से अद्भुत समय है ये कि अश्वनी नक्षत्र और मूल नक्ष-, अश्वनी नक्षत्र जो है और उसके अंदर सबसे कम, कमाल की बात यह कि उसका स्वामी केतु है, समसप्तक योग बन रहा है। चंद्रमा, राहु और गुरु जब भी एक साथ होते हैं तो एक तो राहु और गुरु का जो एक मिलन है तो यही एक चंडाल योग है, और उसके सामने जो चार ग्रह और हैं इनका जो प्रभाव पड़ने वाला है, क्योंकि चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र में है, सेनापति है ये, इसका स्वामी मंगल है, अधिपति इसके केतु हैं, ये बिल्कुल सही है। हमें एक तो आने वाले भूकंप के प्रति जागरूक होना चाहिए। रूस के 200 वैज्ञानिकों ने शोध के बाद ये कहा है कि जब भी चतुर्दशी को ग्रहण आए तो लगभग 35% भूकंप आते हैं, और जब कभी पूर्णिमा या अमावस्या को भूकंप आते हैं या अष्टमी तिथि को भूकंप आते हैं तो 56% भूकंप की समस्या उठ खड़ी होती है। क्योंकि ये आग्नेय अग्नि तत्व में हो रहा है, इसलिए बम भी बरसेंगे, इसलिए युद्ध भी होगा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।